Hello guys, welcome back to my channel. तो आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम बनाएंगे बाज़ार में जो अंगूर मिलते हैं ना, उनसे ही किशमिश जो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। और ये होममेड होंगे गाइस, इसकी मतलब प्योरिटी आपके हाथों में है। आप इसको साफ़ तरीके से बना सकते हैं, बाज़ार की तरह नहीं होंगे गाइस ये। ये बहुत अच्छे लगेंगे खाने में। आई होप आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करोगे। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। यहाँ हमने आधा किलो अंगूर लिया है, हाफ के जी अंगूर है गाइस। आप देख सकते हो बड़े बड़े हैं। हमने ये मीठे वाले अंगूर लिए हैं। ये लंबे लंबे, जितने लंबे होंगे उतने ही आपके लंबे लंबे किशमिश बनेंगे, और जितने मोटे उतने मोटे मोटे किशमिश। आप ज़्यादातर लंबे वाले ही लेना, इससे हमारे किशमिश बहुत ही लंबे बन के तैयार होते हैं। गाइस वो वाले किशमिश मत लेना ना जिनके ऊपर ब्लैक निप के पास उनके छिलके उतरे हों। अगर वो ब्लैक हो तो उसको नहीं लेना, उसको हम निकाल देंगे। देख सकते हो आप, इसका छिलका उतरा हुआ है, इसलिए हम इसको नहीं लेंगे, इसको हम निकाल देते हैं। इसे हमें नहीं लेना है। हमें अच्छे अच्छे अंगूर लेने जो टाइट टाइट हो, नहीं तो ये बाद में फट जाएंगे। ओके, आप देख सकते हो ये हाफ के जी है। इसको मैंने वॉश कर लिया है अच्छे से दो तीन पानी। अब यहाँ पतीले में मैंने ना पानी डाल देंगे। यहाँ मैंने टू कप बड़े वाले कप से दो पा मतलब दो कप पानी डाला है। पानी ज़्यादा डालोगे गाइस तब भी बॉईल होगा। ये तो मेरा मोमोज मेकर है, आप किसी में भी इसको बना सकते हो जो आपके पास अवेलेबल हो। अगर मोमोज मेकर है तो बहुत अच्छा रहेगा। चलिए अब इसको रख देते हैं, पानी गर्म हो जाए तब तक। इसमें कुछ भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है गाइस, देख सकते हो आप मेरा पानी गर्म है। अब इसके ऊपर मैं अपना मोमोज मेकर का ना ऊपर वाला रख देती हूँ। आप देख सकते हो ये इसके ऊपर वाला है। अब इसको रखने के बाद इसके अंदर हम अपने जो हमारे अंगूर हैं धुले हुए
धुले हुए अंगूर है गाइस इसको डाल देंगे। उससे पहले हम इसको ढक देते हैं, थोड़ा सा ये गर्म हो जाए ऊपर वाला। ये गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर चलिए हम अपने अंगूर डाल देते हैं। अंगूर गाइस हम ऐसे ही डाल देंगे, इसमें कोई डर नहीं है क्योंकि हमारे अंगूर टाइट टाइट है। इसको मुश्किल से गाइस हमें थोड़ी देर दो मिनट के लिए इसको बस सिर्फ मतलब स्टीम करना है, भाप से पकाना है इसको सिर्फ दो मिनट के लिए। चलिए इसके अंदर हम डाल लेते हैं इसको। अब इसको ढक के रख देंगे। और जो ख़राब अंगूर हो ना आप उसको निकाल दीजिएगा, नहीं तो ये स्टीम करते टाइम ही ख़राब हो जाएंगे। आप देख सकते
देख सकते हो आप इसके अंदर हमने डाल दिया। इसको ढक कर रख देते हैं दो मिनट के लिए। इसे अच्छे से ना फुल हीट पे इसको स्टीम कर लेते हैं। देख सकते हो आप दो मिनट हो चुके हैं और इसके पता ही ऐसा लगता है गाइस इसके कलर चेंज हो जाते हैं। आप देख सकते हो ग्रीन था, इसको हम थोड़ा सा चला भी लेते हैं। आप देख सकते हैं देखिए पक चुका है पूरा और किसी के भी छिलके नहीं उतरे और जिसके छिलके उतर गए हो कोई बात नहीं, उतना चल जाएगा। बट आप आप ये मत सोचिएगा कि कोई बात नहीं चल जाएगा तो आप उसके अंदर फटे हुए डाल दें, नहीं डालना। अब एक गाइस थाली है, उसके ऊपर मैंने एक हैंगी डाल दी है वाइट कलर की, आप कोई सा भी कपड़ा ले सकते हो। अब इसके ऊपर मैंने हैंकी डाल दी। अब इसके ऊपर ना जो हमारी ये है, ये ठंडा हो चुका था, हमारे जो ये अंगूर है स्टीम हुए, इसको हम आराम आराम से दूरी दूरी पे गाइस हम रखेंगे। अगर पास पास रखोगे ना तो हमारी किशमिश सूखने के बाद चिपक जाएंगे। आप देख सकते हैं एक में मैंने रख दिया है ऐसे करके। आपके जितने बर्तन में आप उतने बर्तन लीजिए, ये ये नहीं कि एक में ही डाल दें, हमें दूरी दूरी पे इसको रखना है। आप देख सकते हैं मैंने दूर दूर रखा है, नहीं तो बाद में चिपक जाएगा, इस पर धूप भी अच्छे से नहीं पड़ेगी। ये देखिए मैंने इस पर डाल दिया। ऐसे मेरे पास एक और थाली थी, मेरे दो थालियों पे आधा किलो अंगूर आ गए हैं, देख सकते हो आप, मैंने डाल दिया। अब यहाँ धूप में लेके आई हूँ गाइस इसे मैं। अब इसे मैं दो तीन घंटे के लिए ना रख देती हूँ धूप में, उसके बाद चेक करूँगी कि ये सूखे कि नहीं। यहाँ आप देख सकते हो दो तीन घंटे हो चुके हैं। यहाँ मेरे अंगूर आधे मतलब सूख चुके हैं। अभी इसे हम एक घंटे के लिए और कर देते हैं क्योंकि आजकल धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है। तीन चार घंटे में सूख जाएंगे, हमारे किशमिश तैयार हो जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हो ये अभी सूखे नहीं है, थोड़े थोड़े से जो है ना सूखे नहीं है। और जो ये चिपके हुए हैं इसको हम दूर कर देते हैं, नहीं तो ये फिर बाद में और चिपक जाएंगे। ठीक है, चलिए अब हम इसको रख लेते हैं, एक घंटे बाद फिर आएंगे हम छत पे। आप इसे धूप में सुखाओगे ना तभी ये अच्छे से सूखेंगे। चलिए अब हम देख सकते हो, अब मैं सारे अलग-अलग कर दी जो चिपक गए हैं। अब आप देख सकते हो फाइनली एक घंटा हो चुका है और ना मेरे जो किशमिश है वो तैयार हो चुके हैं। मैं लेके आ गई हूँ ऊपर से, ये अच्छे से रेडी हो चुके हैं। अब ये कोई डर नहीं है इसको निकालने में। अब इसको हम एक बाउल में खाली कर लेते हैं। ये देखिए मैंने प्लेट में डाल दिया। हमारे किशमिश के कलर एकदम अच्छे आए हैं और ये रेडी हो चुका है। होप आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करोगे। Please like share and subscribe my channel. Thank you.